panner ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे जो है मैंने कढ़ाई गरम करने रख दी है गैस पे और यहाँ पे जो है मैंने पनीर के जो है चौकोर चौकोर टुकड़े काट लिए। आप अपनी इच्छा अनुसार जैसे मर्ज़ी पनीर को शेप दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो बड़े मीडियम साइज़ के जो है टमाटर लिए है, उसकी ग्रेवी बना ली है और यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, उसके साथ हरी मिर्च जो है बारीक काट ली है। यहाँ पे मैंने आठ से दस काजू लिए थे और उसके साथ दो चम्मच मगज को पाउडर बना लिया था। आप चाहे तो इसको पेस्ट भी बना सकते हैं थोड़ा सा पानी मिला के। यहाँ पे मैंने मसाले लिए हैं अमचूर, लाल मिर्च, कुटा हुआ धनिया, कश्मीरी लाल मिर्च, नमक और हल्दी। अब जो है यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है और थोड़ा सा जो है मैंने जो है जीरा भी यूज़ करूँगी इसमें। अभी जो है कढ़ाई गर्म हो गई थी तो मैं इसमें तेल डाल दूँगी। आप चाहे इसमें बटर भी डाल सकते हैं, देसी घी में भी इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। अब यहाँ पे जो है मैं जीरा और थोड़ा सा साबुत धनिया लूँगी। जैसे ही ये तेल गर्म हो जाएगा मैं इसमें जो हूँ ये जीरा और ये जो साबुत धनिया है मैं ये इसमें डालूँगी। और यहाँ पे तेल गर्म हो चुका था तो मैंने इसमें जीरा और जो साबुत धनिया है ये मैंने इसमें मिला दिया है। अब जैसे ही ये जीरा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा मैं इसमें ये जो कटी हुई प्याज है ये मैं इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे जो था जीरा ब्राउन हो चुका था, अब मैं इसमें कटी हुई जो प्याज और हरी मिर्च जो मैंने काटी थी वो मैं इसमें डाल दूँगी। आप चाहे तो प्याज का पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने जो है इसमें इसी तरीके से पतली पतली चॉप करके डाली थी। और ये जो मैं आपको सब्ज़ी बता रही हूँ ये जो है मैंने हलवाई से देखी थी, हलवाई ने जो है ये सब्ज़ी बनाई थी तो मैंने उसकी जो है रेसिपी जो थी नोट कर ली थी। और ये बिल्कुल पार्टी जैसी सब्ज़ी बनती है। यहाँ पे जो थी मेरी प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई थी तो मैंने उसमें जो है मसाले जितने भी थे वो मैंने इसमें मसाले डाल दिए थे। अब मसाले डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से चलाऊँगी और जैसे ही मसाला थोड़ा सा तेल छोड़ने लग जाएगा मैं इसमें ये टमाटर की जो मैंने प्योरी बनाई थी वो मैं इसमें मिला दूँगी। और टमाटर की प्योरी जो थी वो मैंने इसमें मिला दी है। और टमाटर की प्योरी मिलाने के बाद मैं दो से तीन मिनट बाद इसमें जो मैंने काजू और जो मगज का जो पाउडर बनाया था वो मैं इसमें मिला दूँगी। और जैसे ही मैं इसको काजू का जो ये जो पाउडर मैं इसमें मिलाऊँगी, इसको मिलाने के बाद एकदम से जो है ग्रेवी का कलर भी चेंज हो जाएगा और ये जो है ग्रेवी काफ़ी अच्छी ये थिक सी हो जाएगी। तो जो मेन जो इसमें इंग्रेडिएंट्स है, जो ये शाही पनीर को जो एकदम रॉयल लुक देगा वो यही है। जो हलवाई जितने भी होते हैं वो यही यूज़ करते हैं, काजू और मगज़ का जो पाउडर या पेस्ट जो होता है वो इसमें डालते हैं। और जब ये ग्रेवी थोड़ी सी थिक सी हो गई थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा अपनी जो इच्छा अनुसार जो है जैसी भी आप चाहते हैं, थिक चाहते हैं, पतली चाहते हैं, जैसी भी चाहते हैं आप उस हिसाब से जो है इसमें पानी मिला सकते हैं। यहाँ पे मैं ज़्यादा पानी नहीं मिलाऊँगी क्योंकि जब हम इस सब्ज़ी में पनीर मिलाएंगे तो पनीर में भी जो होता है पानी होता है तो वो भी पानी छोड़ देगा। जब ये इसमें जब तेल छोड़ने लग गई है ग्रेवी तब मैंने इसमें जो है कसूरी मेथी मिला दी। और कसूरी मेथी मिलाने के बाद जो है मैं इसको थोड़ा सा चलाऊँगी। और यहाँ पे जो थी जो मेरी ग्रेवी जो थी वो अच्छी तरह से पक रही थी। और देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है, बिल्कुल शादी वाला कलर आया है इसका। और अब जो है ये अच्छी तरह से पक चुकी है, ग्रेवी ने जो है तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब जो है मैंने जो ये पनीर जो काटे थे वो मैं इसमें मिला दूँगी। और पनीर मिलाने के बाद मैं जो हूँ इसको तीन से चार मिनट तक पकाऊँगी, जिससे कि पनीर के अंदर जो है ये मसाला जो है अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। और यहाँ पे जो था मैंने पनीर में को जो है अच्छी तरह से मिला रही हूँ।
और देखिए कलर इतना अच्छा है, बिल्कुल इसमें वैसा ही फ्लेवर, वैसा ही टेस्ट लगेगा आपको जैसे शादियों में हम खाते हैं। और अब जो है मैं इसको तीन से चार मिनट तक के लिए जो हूँ पकाऊँगी। और अभी जो है पनीर जो है जैसे जैसे पकेगा वैसे जो है ये जो है थोड़ा सा पानी रिलीज़ करेगा, सब्ज़ी थोड़ी सी खुद में खुद पतली हो जाएगी, इसलिए आप पहले इसमें ज़्यादा पानी ना मिलाएँ। तो यहाँ पे जो थी ये तीन से चार मिनट बाद सब्ज़ी जो थी तैयार हो चुकी थी। अब जो है मैंने इसमें जो है हरा धनिया मिला दिया है और हरा धनिया मिलाने के बाद जो है मैं इसको जो हूँ सर्व कर दूँगी। मैं इसको सर्विंग बाउल में जो हूँ मिला डाल दूँगी। और यहाँ पे जो था सब्ज़ी जो है एकदम बन के तैयार हो गई थी। और आप इस सब्ज़ी को जो है जीरा राइस के साथ भी खा सकते हैं, लच्छा पराठा हो उसके साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ। तो देखिए तैयार है हमारी शादी वाली स्पेशल शाही पनीर। तो आप एक बार इसको घर पे ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए मिलते हैं एक नए।